हैरो का नाम मुझे गीता मा नहीं दिया है क्योंकि वो चाहती थी कि एक स्टेज नाम इनको दिया जाए तो फिर मुझे भी लगा कि नहां स्टेज नाम तो कोई न कोई तो रहना चाहिए तो वो नाम मुझे अच्छा लगा क्योंकि वो नाम मेरे किसान से जुड़ा हुआ है तो बहुत अच्छा लगा कि उन्होंने मुझे ये नाम दिया है रहा हुगा जिसके वीडियो सोसल मेडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रहा है इंडियास बेस्ट डांकसर सीजन 4 में जो सोनी टीवी पर आता है उसमें इन्होंने अपनी प्रतिभा को दिखाया और इनका च करती है तो बहुत ही अच्छा रहा सफर और बहुत सारी चीज़े सीखने को मिली जब स्टेश पर गये होंगे प्रिफोर्मेंस के लिए तो क्या लग रहा था मन में क्या चुला था क्योंकि मैंने मेरा फर्स टाइम था आई बेडी सीजन 4 और मंच पर चड़ने सपहले मैं सब्सक्राइब कराई बहुत ही गबराया हुआ धा क्योंकि मेरा फर्स टाइम था लेकिन जैसे स्टेश पर गया तो मुझे ऐसा महसूस होगी मेरा जैसा सपना साकार हो रहा है तो फीर मुझे अच्छा लगने लगा कि जब स्टेज पर आगया तो मुझे किस बात का डर है फिर वहां से मेरा धड़का खुल गया आइवीडी में जब आप गये हैं, तो कैसे लगा कि नहीं हमारा सेलेक्सन होगा है नहीं होगा kучा सा मन में चल ला आता जाते डाइग, जब घर से निकले होंगे घर से जब मैं निकला था तो यही सोच के निकला था कि इस बार तो कुछ ने कुछ जरूर करके निकलेंगे क्योंकि मैंने उस तरीके से प्रैक्टिस की थी और उस तरीके से मेनत की थी वो चीजे मैंने पहले देख चुकी थी किस तरीके से मेनत करना है मैं जब ही मेनद करता था तो उस वक्त मेरे डांस पाइटनर जो मनलब अजिद भाई एक बड़े भाई के तरह मुझे हमेशा वो चीजे बताते थे जो मुझे में कमिया थी वो चीजे बता दे कि यहाँ तुछ में यह कमिया है नहीं जब कोई सपोर्ट कर रहा तो फिर क्यों ना अपने उपर विश्वास करके आगे बढ़ते चले हैं दांस में आपकी कब से सुरुआत हो थी कब से आप इसके ट्रेनिंग वगरा ले रहे हैं सीख रहे हैं कि डांस मैंने 2020 से करना इस्टार्ट किया था जो मैं ट्रेनिंग मेरे गुरू जी थे मिश्टर मोहमद सदाप सर तो उनके क्लासे में अपनी मेरी जर्नी जो थी वहां से सुरू हो गए थी सबसे बड़ी बात तो मैंने जब खुद के डांस को मलब की कहीं प्रेजेंट करने की सोचा तो मैंने एक मलब लेटर पैड होता नहीं तो इस पर लिग दिया थे कि नहीं मुझे जो हदर पचीश तक किसी भी डियालटी शो में जाना ही जाना है लेकिन भागवान के बहुत बलाघ शुक्र है कि में 2024 में किसी IBD season 4 में वो भी reality show जो में हर एक का सपना होता है और मैं 24 में गया तो इस बात के मुझे बहुत ही खुशी है कि जो एक साल मैं बहुत ही जल्दी हो गया तो बस खुशी हो खुशी है एक बार आप reality show में जाते हैं जो गाड रहते हैं वापको रोक देते हैं नहीं जाने देते हैं तो फिर खुशी को बुरा लगता है लेकिन उस काबिल तो हमें होना ही चाहिए क्योंकि उस वक्त हम उस काबिल तो नहीं थे तो मुझे लगा कि नहीं मुझे और मेहनत करना है तो फिर खुद को प्रेपर करके अच्छा मेहनत करके मेरे गुरुजी ने अच्छे से मुझे गाइड किया और मेरे मलब की जिनते भी डांस पार्टनर आयूस भाई है सभी ने मुझे अच्छे से गाइड किया और मैं मेहनत करता गया और दांस में तो वैसे भी बहुत जादा मेहनत लगता है मैंने दिन राद करके मेहनत किया है तो फिर मुझे खुद के उपर पिश्वास था नहीं कभी नके भी हम आगे बढ़ेंगे ही तो वए उपर पिश्वास था डांस के लावा आप क्या करते हैं? कैसे कर्च पर चलता है डान्स के लावा क्योंकि मैं खेतों में हम लोग काम करते हैं जैसे दूसरे के खेतों में मजदूरी के काम होता है कि कोई बुला लेता है तो उसके खेतों में लोग जाके काम कर देते हैं और मेरी मा ये काफी सालों से करती चली आ रही है क्योंकि हमारे कि मुझे इसका गलत फादा नहीं उठाना चाहिए जब मुझे फिरी में मिला है तो मैं उसको अच्छे जी जान से सीखूंगा बस वही सोच के मैं आगे बढ़ता चला गया क्योंकि मुझे मेहनत करना क्योंकि जो चीज मुझे और पैसे भी नहीं थे ना तो फिर जब पैसे लगा कर कोई सिखता है तो फिर वो चीज अलग होती है और वो चीज मुझे फिरी में मिल लगा है तो मैं उसका पूरा फैदा उठाना चाहता था इस वज़े से मुझे अच्छा अच्छा पिस्वास था मन में था एकदम संगल्फ के नहीं हम आज ने कलका में आप होंगे वो मन में होता ना कि आप मेंनत करते जाएए कभी न कभी आपको फल मिलेगा बस वही था अपना नाम बताते हैं उस वक्त की क्या बात्चीत थी जड़ा दर्सकों को हमारे बताएए उस वक्त जो मलब इस स्टेज पर जो हम जाने जब गए तो सामने गीता मा जब बैठी थी उन्हें ने जब पहला वर्ड मुझ से पूछा तो मैं थोड़ा सामा हुआ था कि मैं उ दिरे वह चीजे आटोमेटि मेरे अंदर से वह निकल गए निकोटी चीजे मुझे मेरे अंदर से निकल गई नहीं तुझे इनको इनके सामने बोलना पड़ेगा नहीं तो फुर अपनी जौनपूर का रिप्रेजिएंट नहीं कि रपाएगा तो कभी भी क्योंकि तु पहल लड़का है जो अपनी चौनपूर को मिलेब रिप्रेजियन कर रहा है एक रियाल्थी शो में तो मुझे वहां से डर निकल गया कि एक इंटर नहीं मतलब कि जो इतने बड़ी जज्ज है वो हमसे सवाल कर रही है तो क्यों ना मैं उनके सवालों को जवाब दू तो फिर वह से मेरा धड़का खुल गया और मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि इतने बड़े जज्ज हमसे सवाल कर रहे हैं फिर क्योंकि वहां पर गीता मा थी करिश्मा कपूर थी और टेरेंसर थे इन सब के बीच में वहां पर मैंने बहुत सारे एक्सप्रियेंस लिया और बहुत सा से फैसिंहां परिश dall करते हैं दांस में और खेती भी करते हैं तो उन्हें यह भी बोला था कि मैं आपके हरोंगा लेकिन यह मुझे लगा एक कि गाओं आऊंगा आपके साथ डांस सीखूंगा तो यह मेरे लिए बहुत ही शाओ भाग्य की बात है कि एक नोहीं जो मętलब कि हम लोग पहले उनको टीवी में देखते थे आज मैं उनको सामने से बात कर रहा हूँ तो मुछ यह बहुत ही गवरे की बात कर रहाूं बस यहीं सर्था अप्सक्तूक शिरके और मिलगाल कुक्त कुछ नाम उद करना मुझा कि इसल有人 कुछी नाम में शचय में तो यह कुम आखनेतु मुझे उपक 25 सुम्षे में हां मुझे के असले कि पोगा रहना में जिरे का रहते अarna में मुझे जुड़ हुआ है तो बहुत अच्छा लगा कि उन्होंने मुझे ये नाम दिया हैरो आज कहा जाए आज आज आपका एपिसोड पब्लिस भी हो जाएगा लोग देखेंगे अहां वो तो बहुत ही बड़ी बहुत ही बड़ी खुशी की बात है क्योंकि एपिसोड में आना हर एक डानसर का मक्ष़द होता है तो अच्छा लग रहा है कि मेरा एपिसोड आएगा और में अपनी माँ के साथ एपिसोड को बैट कर देख पाऊंगा बहुत ही अच्छा लग रहा है जीवन को जीने के लिए शंगर्स करना पुर्णा और वे आज विए इतने बड़े एपिसोड में एपिसोड के हिंगे लेकिन आज भी घर में देखने के लिए टीवी ने का दुख भी रहा होग incarnpped करते हैं अम्यवक थो बाद फिर फीख उचए आचूरहिट मनईगे शामा फिर года लेगा जो चीजिय नहीं वो जाएगा ये लेगा Wed रामलखन जी है माता जी बिटवा इतना नाम कर रहा तो किसे लगा थो अच्छा लगा थो अच्छा माने ठीक लगा थो कि आगे बढ़ाएं तकलीफ हो तो ही जब काम करे के हो तो ही आपके इस उमर में जब बिटवा टीवी पर आई तो किसे लगी बहुत अच्छा लगी कि आगे बढ़ाएं आगे बढ़ाएं सर जी जब पहले डांक सुन्स करे तरी डाटर तो तर रहिंगा आप डाटर तर रहिंगा की सब का हैं चकर वी परसान है कि डाटे के बहुत डाटी लेकिन अपने मनें कि अपन कुल कर अपन करत रहें हां कितना दिन पिता जी न आये हैं कितना दिन हमा जूरी करत का हम करमने करमने यही बोलें करमने करे गना तो कि का पैसे कमाए खाओ कैसे कमाए खाओ अरे भाईया बिया करेक साधी करेके कमा धमा अब आई एक खेयो लड़की साधी करेखो क्या डाटती थी भईया आपको माता जी मल्लब हम दिन भर डांसी करते थे थे न तो मम्मी को लगता था कि पैसा नहीं आ रहा है घर में न तो उस चीज़ को उनको बहुत मल्लब दुख था कि कि जब एक पैसा नहीं आ रहा तो किस लिए डांस कर रहे हो तो मैं इनको बहुत समझाता था कि चल माई आज ना तो कल पैसा तो आई बे करी तो फिर यह भी मल्लब कि था इनको भी विश्वास था कि जब यह जहां भी जाता है मतलब कि कुछ ना कुछ लाता है तो आगे यह बढ़ेगा जरूर तो इस चुछ को मुझे कभी भी यह रोक टोक कभी नहीं की क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा सपोर्ट तो मेरे घर वाले क्योंकि मुझे डांस करने में वो कभी कि रोकेट टोक नहीं कभी भी रोकेट टोक नहीं कि तु क्या कर रहा है इतना समय हो गया है चल अभी काम कर पैसे लावो कर लेकिन यह सब कुछ भी नहीं था सिर्फ मेरी मागों था कि घर में पैसा आना चाहिए किसी भी तरह तो मुझे भी विस्वास था कि नहीं अगर मैं अभी पैसा नहीं आ रहा तो कभी न कभी तो डांस के जरीए में पैसा अपने मागों को लाके दूँगा अब बिल्कुल देखे रामलखन ने महनत की और संगर्स किया जिसकी बदौलत आज जो है इतने बड़े मंच पर है दो लोगों दो सक्सियत की आपको तस्वीर दिख रही होगी सल्मान जी है और उनके सिस कहा जाए जिन्होंने सादाब जी जिन्होंने तहलका मचा है सल्मान जी कहा जाए आपने एक जो सुरुवात की थी या एक पेड़ लगाया है जो था अब फल देना स्टार्ट हो गया है धन्यवाद आपको सबसे पहले और जो मेरा 20 सालों का सफना था वो जाके आज सब फल हुआ है और एक जो पेड़ हमने लगाया था आज एक शांदार फल दिया इतना बड़ा फल दिया कि जॉनपूर का पहला ऐसा बंदा है जो रियालिटी शो में डांसिंग शो में वो परफॉर्म कर रहा है जॉनपूर को रिप्रेजेंट कर रहा है और हमारे सिस सादाप का सिस राम लखन और हम लोगे टाइम पे इतना सोचल मीडिया का दौर था नहीं इतना सपोर्ट मिलता था जो आज के दौर में है तो वो चीजे जो चीज हम लोग नहीं कर पाए तो हमारे अपने सिश हमारे अपने छोटे भाई करके दिखा रहे हैं और जॉनपूर के लिए बहुत प्राउड का मोमेंट है राज जी बड़ी बात आई कि भाई पैसे तक नहीं लेते थे प्राउड के लिए और अपना अर्ण कर रहे हैं और अपना मदब सिस्टम सही चला रहे है बहुत हाई फाई नहीं तो बहुत लो भी नहीं तो बहुत ऐसे बच्चे हैं लेकिन ये मुमेंट ऐसा कि टीवी पे आ जाना रियाल्टी शो में आ जाना तो अपने आप में जो मतब 20 सालों का सबना था हो जैसे लगा आप पूरा और आप बहुत खुशे मिलें राज जी और मेरा प्रियास है जैसे राज रामलखन जी बहुत करीब परिवार से हैं तो हम लोग इनके लिए हम और शादाब मिलके इंस्ट्यूट यहाँ पर उपेन करेंगे यूपी लेबल तक में जो भी हमारी पहचान अच्छे लोगोस है, समाजिक लोगोस है, इनके लिए बहतर कराने का प्रियास करेंगे और ये भी प्रियास करेंगे कि इनके घर में टीवी नहीं है, इनकी माता की आंखों में आसुब भी मैंने देखा तो सबसे पहला काम करेंगी कि हम अपने सही योगी से, कि मैं charity event भी करता हूँ, तो लोगों से support लेके तमाम लोगों की सहायता करने का प्रयास भी करता हूँ, उस सहायता में एक प्रयास ये भी है कि इस talented बच्चे को एक पहले TV हम दिलवाएं, जल से जल, हमारा ये भी प्रया बट जैसा लखन ने कहा कि हम लोग मुंबई गय थे, reality show से हम लोग को बाहर कर दिया गया था, ठीक हम लोगों ने एक reality show में एंटर किया था, एज आ ओडियंस देखने के लिए कि reality show कैसा होता है, तो वहां पे हम लोगों को गार ने बाहर कर दिया था, तो इस ये बोला सर आ प्रहने दीजे हम इतना मैनत करेंगे कि एक दिन ऐसा दिन आयागा कि हम आपको स्टेट उसी स्टेट पर खड़ा करेंगे आज वो पल आया है कि हम देखके इतना मतलब खुशी मिल लगी हमको कि क्या ही बता है जिस मन से दक्का मारा गया उसी मन से उस सिस्ट ने साबित कि यार प्रतिवा है तो कुछ भी हो सकता है तुम्हारी हिम्मत नहीं फिर दक्का मानने कि तुम इज़त दोगे बुलाके वह हिज़त जौनपुर के इस बच्चे को मिला लग रहा है कि जौनपुर का जंडा गड़ेगा और रामलखन बिलकुल रामलखन ने वो कर दिखाया कि हम लोग का सीना तो बहुत फूल आ है खुशी के मारे और जब ये टीवी पे आज शाम को आएगा तो जौनपुर के लोग देखेंगे पुरे देश के लोग हैं और एक गरीब परिवार का बच्चा केवल और केवल अपनी प्रतिभा के दम पे गया है तो वो चीजे वो मतलब मोमेंट मैं क्या ही बता हूँ वज्यू सर्ड धन्यवाद हम से जुनने के लिए निसे तोर पर आईवीडी सेवन फोर में जाउनपुर का लाल रामलखन जो है तहल का मताएगा आप भी उस एपिसोड को देखना नहीं भूलिएगा